सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है newz wallah। सो गाइस आज के समय पहले अपडेट पे चलते हैं। अगर गाइस आपको मेरी थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आए तो कृपया करके सब्सक्राइब करें। सो गाइस आज समय पहले बात करने जा रहे हैं हम Pathan movie के एक सॉन्ग के बारे में, बेशरम रंग के बारे में। सो क्या गाइस लोगों को ये सॉन्ग मतलब बेकार लग रहा है, ख़राब लग रहा है ये सॉन्ग। सो गाइस बेसिकली मतलब अभी जैसे ये सॉन्ग आया उसके बाद twitter पर ट्वीट होने लग गया, boycott song, boycott Pathan song, मतलब बहुत सारे मतलब twitter पर ट्वीट करने लग गए लोग कि मतलब Pathan songs मतलब ख़राब है। सो गाइस बहुत सारे लोगों ने रिएक्ट करा है और गाइस मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ कि किसने क्या क्या रिएक्ट करा है। सो गाइस सबसे पहले अभी न्यू ने twitter पर ट्वीट करते हुए ये बोला, what is so offensive in the Pathan song Besharam Rang. So guys उसके बाद तुरंत ही ट्वीट करते हुए अनमोल जनवाल ने भी बोला, the some people saying that the family audience should stay away from Pathan, we are dancing like no tomorrow to the visual of O Antawa, that's why classy and this is crash lol Besharam Rang. So guys उसी के बाद एक और इंसान ने ट्वीट करा, मतलब एक और पर्सन ने ट्वीट करा है, वो है Badal the cloud. So guys उन्होंने लिखा, so what do you think about Pathan first, first song. So guys उसी के बाद के आर के ने भी अपना रिव्यू दिया। के आर के ने बोला, just watch the song, watch the song Besharam Rang of Pathan, by God mood खराब हो गया देख कर, this song is proof that Pathaan is a sure shot flop, my review will release soon. So guys क्या उनका रिव्यू मतलब कल आ जाएगा? सो गाइस मैं उसके बाद मैं आपको बाद में बताऊंगा, अगर उनका रिव्यू आ गया तो मैं आपको इसी वीडियो में अगली वीडियो में अपने दिखा दूंगा। सो गाइस Pathan movie ने इंडियन बॉक्स ऑफिस में भी कलेक्शन अच्छी करी है, fastest hundred K like Hindi movie song. So guys Besharam Rang ने आठ मिनट में गाइस सिर्फ आठ मिनट में हंड्रेड के सौ प्लस कर दिए थे व्यूज़ और लाइक्स भी कर दिए थे। और उसके बाद सेकंड नंबर पे आप देख सकते हैं और थर्ड नंबर पे भी सोच लिया गाना है, मतलब तेईस मिनट में कर दिया था उन्होंने लास्ट तेईस मिनट में। सो गाइस जैसे कि आपने देखा, आप नेक्स्ट बात करते हैं गाइस हम lakshay Chaudhary के बारे में। सो गाइस lakshay Chaudhary ने मतलब रिएक्ट करा है, जो mhyochi, जो कोरियन स्ट्रीमर है mhyochi, उनके ऊपर उन्होंने रिएक्ट करा है और गाइस उन्होंने अपने व्लॉग चैनल में उनके बारे में कुछ बोला है। देखिए पहले आप वो छोटी सी क्लिप।
थोड़ा अजीब लगा कि यार इंडियन ऑडियंस ऐसी क्यों है यार, किसी के साथ खराब हुआ आपने सपोर्ट करा ठीक है बस डन यार। क्लाउट चेजर्स को पहचान लो, जो लोग मिल्क करें तुम्हारे इमोशन को, जो भी उसे हल्का सा भी क्रिटिसाइज कर दे रहा ना, जो भी उसे तुरंत ब्लॉक। सारे इन्फ्लुएंसर तो ब्लॉक ही कर दिए उसने। मजे आ रहे हैं आपको न्यूज बनने में? अब अब आप चाह रहे हैं कि मेरी न्यूज बने कहीं से कहीं तक भी जो उसके साथ हुआ कोई जस्टिफाइड नहीं है, कोई ये नहीं कह रहा कि इसके साथ तो ऐसे ही होना चाहिए था कुछ। भाई जो हुआ बहुत गलत हुआ। एज एन इंडियन हर किसी ने कहा भाई we are ashamed of this that, वे लोग तो बल्कि और जेल में रहने चाहिए थे, उनकी बेल वेल क्यों।
सो गाइस जैसे कि आपने देखा, सो गाइस एक यूट्यूबर और हैं जिनकी बहुत तगड़ी न्यूज़ वायरल हो जा रही है हर बार। सो गाइस उनका नाम है arman Malik. So guys arman Malik ने मतलब अभी रिसेंटली इंस्टाग्राम पे एक फ़ोटो पोस्ट करी थी वो फोटो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। सो गाइज उन्होंने पोस्ट करके ये बोला था कि मेरी वाइफ मतलब दोनों प्रेग्नेंट है, दोनों बेसिकली उनकी दो वाइफ है और वो दोनों ही प्रेग्नेंट है। सो गाइज उसी पर रिएक्ट करते हुए lakshay Chaudhary भी कुछ बोले, वो क्या बोले मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। सो गाइज वो lakshay Chaudhary ये बोले कि अपनी स्टोरी पे पोस्ट करते हुए ये बोले, भाई की टाइमिंग है, ऐसी लाइफ तो मैं भी डिजर्व करता हूँ, गॉड। सो गाइज आपको इसमें बारे में क्या लगता है, उन्होंने सही बोला गलत बोला? सो गाइज आप ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो गाइज अब नेक्स्ट बात करते हैं गाइज हम Virat Kohli और क्रिस्टियानो Ronaldo के बारे में। सो गाइज क्रिस्टियानो Ronaldo जो है वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए हैं गाइज। उन्होंने मतलब अपना लास्ट वर्ल्ड कप में ही सोचा था कि वो मतलब वर्ल्ड कप जीत जाएंगे और अपने मतलब देश को मतलब वर्ल्ड कप देंगे। सो गाइज वो मतलब अपनी स्टोरी पे मतलब बहुत सैड सी पोस्ट करी उन्होंने, और उन्होंने लिखा भी मतलब कि मैंने सोलह साल से मतलब पूरे सोलह साल इसमें लगाए हैं स्पोर्ट्स में, और गाइज पोर्चुगल को मतलब वो देने चाहते थे अपना वर्ल्ड कप। सो गाइज वो नहीं दे पाए हैं बेसिकली, और अब वो वर्ल्ड कप मतलब खेल भी नहीं सकते, उनका लास्ट वर्ल्ड कप था। सो गाइज इसी पर रिएक्ट करते हुए Virat Kohli अपना मतलब एक पोस्ट करे। Virat Kohli ने बोला मतलब कि इनको मतलब नो ट्रॉफी मतलब नो ट्रॉफी और एनी टाइटल की मतलब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और गाइज बेसिकली इन्होंने मतलब इस स्पोर्ट को बहुत मतलब वो दिए, वैल्यू दी है, और ये बहुत लोगों के इंस्पिरेशन भी है। और गाइज इनके मतलब कोई टक्कर का मतलब है नहीं एक तरीके से। और गाइज इसी पे कुछ रिएक्ट करते हुए यूट्यूबर्स भी कुछ रिएक्ट करे, कमेंट करा उन्होंने, वो देखिए आप आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि किस किस यूट्यूबर ने क्या रिएक्ट करा है और क्या कमेंट करा है। सो गाइज जैसे कि आपने देखा, आप नेक्स्ट बात करते हैं गाइज हम मिस्टर बीस्ट के बारे में। सो क्या गाइज मिस्टर बीस्ट ने मतलब एक ट्वीट करा था, उन्होंने ट्वीट में ये बताया कि गाइज उनकी जो चैनल है उसके ऊपर हंड्रेड मिलियन व्यूज आ गए, वो भी ट्वेंटी फोर आवर्स में गाइज, चौबीस घंटे के अंदर अंदर सौ मिलियन व्यूज आना गाइज छोटी बात नहीं होती, बहुत बड़ी बात है। और गाइज जो फोर्टनाइट आपने गेम सुनी होगी उसमें अब मिस्टर बीस्ट का एक कैरेक्टर भी आने वाला है। वो फोर्टनाइट ने खुद ही ट्वीट करके ये बताया कि फोर्टनाइट का मतलब जो एक कैरेक्टर है वो मिस्टर बीस्ट खुद है। और गाइज फोर्टनाइट के मतलब एक टूर्नामेंट हो रहा है, उसमें टूर्नामेंट में गाइज फोर्टनाइट के वन मिलियन का मतलब वो है, मतलब प्राइज मनी है, उसमें आप भी टूर्नामेंट में भाग ले सकते हैं। सो गाइज जाइए और भाग लीजिए। सो गाइज जैसे कि आपने देखा, अब नेक्स्ट बात करते हैं गाइज हम twitter के बारे में। सो गाइज twitter पे मतलब अब Elon Musk ने एक चीज़ रखी है कि जैसे मतलब जो फेमस लोग होंगे उनको ब्लू टिक मिलेगा, और जो गाइज पॉलिटिशियन होंगे उनको मतलब बैंगनी कलर का कुछ टिक मिलेगा, और गाइज जो मतलब बिजनेसमैन होंगे उनको गोल्डन कलर का टिक मिलेगा। सो गाइज आपको ये बात कैसी लगी जान के कि मतलब टिक मतलब फेमस लोगों को अलग, मतलब सबकी अपनी अपनी कैटेगरी हो जाएगी गाइज। तो आपको जान के कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो गाइज आज की मेरी वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. Do like, comment and share and subscribe my channel.